दोस्तों धीरे धीरे करके Electric Cars का मार्केट इंडिया में बढ़ रहा है। लोगों को ये धीरे धीरे गाड़ियाँ पसंद आने लगी हैं, क्योंकि पहले बहुत ये महंगी हुआ करती थी, लेकिन अब ये बजट में आने लगी हैं। जैसे कि 10 से 15 लाख के बजट में स्टार्टिंग होने लगी है गाड़ियों की। आज हम इस वीडियो में आपको यही बताएंगे कि 2023 अप्रैल में टॉप 10 सेलिंग गाड़ी कौन सी रही है इलेक्ट्रिक की, और इसके अलावा मार्केट में इंटरेस्ट क्यों आ रहा है लोगों का, और किस तरीके से गाड़ियाँ ये बिक रही हैं, क्या-क्या इनके तरीके हैं, क्या-क्या इनके प्लस पॉइंट्स हैं, किस क्या-क्या इनके नेगेटिव पॉइंट्स हैं। तो टॉप 10 कार्स के बारे में आज हम इसमें बताएंगे आपको, और best selling top 10 car रहेंगी। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए स्टार्ट शुरुआत करते हैं। नंबर टेंथ पोजीशन पे आई मर्सिडीज़ बेंज से। 27 यूनिट इन्होंने अप्रैल 2023 में बेचे हैं। इंडिया के अंदर ये तीन गाड़ी ऑफर करती है, E Q C, E Q S, E Q B। जो ई क्यू सी है मार्केट में चौहत्तर लाख पचास हज़ार एक शोरूम से स्टार्ट हो जाती है। नंबर 9 पे आई है अपनी वॉल्वो इंडिया XC40 recharge, एक सिंगल ऑफरिंग गाड़ी है इंडिया में इनकी, और छप्पन लाख नब्बे हज़ार से चालू होती है। और अपने पास सिंगल गाड़ी ऑफर करने के बाद बढ़िया कमबैक किया है इन्होंने। और इसके बाद आती है किया, किया ई वी सिक्स एक अकेली ऑफरिंग गाड़ी है इंडिया के अंदर, साठ लाख पचानवे हज़ार से स्टार्ट होती है। नंबर 8 पोजीशन पे इन्होंने स्टैंड किया है। नंबर 7 पे आई है हुंडई मोटर्स, तिरपन यूनिट इन्होंने अप्रैल 2023 में बेचे हैं। इनके पास पहला प्रोडक्ट इंडिया में था हुंडई कोना, जो फर्स्ट एसयूवी थी सेगमेंट की, तेईस लाख चौरासी हज़ार रुपये से स्टार्ट होती है। और इनके पास प्रीमियम सेगमेंट है आइकॉनिक 5, जो चौवालीस लाख पचानवे हज़ार से स्टार्ट होता है। इंटीरियर एंड एक्सटीरियर बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है इस कार का। नंबर 6 पर आया B M W India, 59 units इन्होंने सेल किए हैं अप्रैल 2023 में। इलेक्ट्रिक की बात करी जाए तो इंडिया में तीन ऑफरिंग्स इनके पास अभी हैं, B M W I four, B M W I X, B M W I seven. सबसे सस्ती गाड़ी इनकी तिहत्तर लाख नब्बे हज़ार से स्टार्ट है, जो कि B M W I four है। और लॉन्चेस के मामले में तो back to back launches India करने वाली ही है, इसमें बहुत बढ़िया तरीके से कमबैक करेगी, बहुत सारे आगे ऑप्शंस भी इंडिया वालों के लिए लेके आएगी। नंबर 5 पे आई है बी वाई डी, एक सौ सैंतीस यूनिट इन्होंने बेची हैं। बी वाई डी इंडिया में दो गाड़ी ऑफर करती है, बी वाई डी ई सिक्स और B Y D Atto three. B Y D E six उनतीस लाख पंद्रह हज़ार से चालू है और B Y D Atto three तैंतालीस लाख निन्यानवे हज़ार से चालू है इंडिया में। और ये नई कंपनी इंडिया में है और इंडियन लोगों ने बहुत ही अच्छा भरोसा इस कंपनी पे दिखाया है। तो कीप it up, आगे भी कंपनी बहुत बढ़िया चलती रहेगी। नंबर 4 पर आइए सिट्रोइन, 227 यूनिट इन्होंने बेचे हैं इंडिया में। ये ई सी थ्री नाम से एक गाड़ी ऑफर करता है, जो कि रिजल्ट्स बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग है। 227 यूनिट नंबर 4 पे आई है गाड़ी। नंबर 3 पर आई है एम जी मोटर्स, 317 यूनिट्स इन्होंने बेचे हैं 2023 अप्रैल में।
जेड एस ई वी इनका बहुत पुराना प्रोडक्ट है इंडिया के अंदर, तेईस लाख अड़तीस हज़ार में ये इंडिया में मिलता है। अभी हाल फ़िलहाल में ही सत्ताईस मार्च को इन्होंने एम जी कॉमेट लॉन्च की है। काफ़ी कंफर्टेबल बजट में है, सात लाख अट्ठानवे हज़ार एक्स शोरूम स्टार्टिंग से स्टार्ट इन्होंने किया है। तो शायद देखो आगे मार्केट में क्या किस तरीके से उस गाड़ी से लीड कर सकती है। नंबर सेकंड पोजीशन पर आई है अपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा। इंडिया में अभी फ़िलहाल इनके पास X U V four four double O एक अकेला ऑफरिंग प्रोडक्ट यही है। पहले इंडिया में ई वेरिटो के नाम से गाड़ी आती थी इनके पास, लेकिन अब फ़िलहाल इन पे यही गाड़ी है। चार सौ निन्यानवे यूनिट इन्होंने इस बार बेचे हैं। पंद्रह लाख निन्यानवे हज़ार से स्टार्ट होती है इनकी X U V four double O और काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है इंडियन मार्केट्स में ये। नंबर वन पे आई है टाटा मोटर्स। तीन हज़ार सात सौ अड़तालीस यूनिट उन्होंने बेचे हैं। इंडिया के अंदर चार ऑफ़र करती है गाड़ियाँ, Tiago E V, Tigor E V, Nexon E V Prime and Nexon E V Max. जैसे कि मारुति पैसेंजर कार व्हीकल्स में नंबर वन है, ऐसे ही टाटा वेरी फ़र्स्ट डे से इस सेगमेंट पे पूरे राज करे बैठा है, नंबर वन पे चल रही है। और आगे भी मुझे लग नहीं रहा कि तीन चार साल तक भी इसकी पोजीशन को कोई हिला सकता है। और आगे इस सेगमेंट के हिसाब से इलेक्ट्रिक व्हीकल में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है और टियागो ईवी की सेल आईपीएल में बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुकी है। क्वार्टर फर्स्ट में भी सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ी यही है 2023 में।